नमस्कार। आज हम लोग बात करेंगे आपकी जो पीपीयू है उसकी पहले यूनिट के टॉपिक की, जिसका नाम है सस्पेंडेड सॉलिड ऑफ़ वाटर। ठीक है, तो देखिए सस्पेंडेड सॉलिड ऑफ़ वाटर क्या होता है कि जल में कुछ उपस्थितियाँ, अशुद्धियाँ होती हैं जो उपस्थित उसमें रहती हैं, है ना, किस रूप में, ठोस कण के रूप में। ठीक है, और इस प्रकार की अशुद्धियों को हम लोग क्या है कि नॉर्मल फिल्टर करके उनको आसानी से हम लोग दूर कर सकते हैं। तो वे अशुद्धियाँ जो जल में ठोस कणों के रूप में उपस्थित रहती हैं उनको हम लोग क्या कहेंगे, सस्पेंडेड सॉलिड ऑफ़ वाटर कहेंगे। ठीक है, तो ये देखिए इसमें लिखा हुआ है कि जल में कुछ अशुद्धियाँ उसमें उपस्थित ठोस कणों के कारण होती हैं, जो इस प्रकार की अशुद्धियों को हम लोग फिल्टर विधि के द्वारा दूर कर सकते हैं, है ना, ये दूर किया जा सकता है। इसमें जो पार्टिकल हल्के होते हैं वह सतह पर तैरने लगते हैं तथा जो भारी होते हैं वो नीचे तली में बैठ जाते हैं हमारे, है ना। Turbidity suspended solid particle में क्या होता है कि जो आपके पार्टिकल होते हैं वो जो हल्के होंगे वो सतह पे तैरेंगे और जो भारी होते हैं वो तल में नीचे बैठ जाएँगे। ये देखिए कुछ इस तरह से, ये देखिए आप, है, इसमें ये आपका पूरा लिक्विड है आपका, ये ये देखिए आपका ये पूरा लिक्विड है, ठीक, और ये जो अशुद्धि है कुछ तैर रही है और जो ज़्यादा हैवी है वो देखिए सेटल्ड है यहाँ पे, है ना। वही इसमें है कि जो हल्के होते हैं वो तैरते रहते हैं और जो हल्के नहीं होते हैं वो सतह में बैठ जाते हैं। आप भी इसके नोट्स बना लीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। सस्पेंडेड सॉलिड ऑफ वाटर में क्या होता है, ऑर्गेनिक मेटल की मात्रा अधिक होती है, ठीक, और इनकी वजह से होता क्या है, जल में शैवाल, प्रोटोजोआ आदि बैक्टीरिया की मात्रा आपकी बढ़ जाती है। फिर क्या है, turbidity ऑफ वाटर क्या है कि turbidity ऑफ वाटर में क्या है कि जब जल में मिट्टी, रेत या अन्य अवक्षेप होते हैं तब जल धुंधला प्रतीत होता है तथा पीने अथवा सामान्य जीवन में प्रयोग करने योग्य नहीं होता है। turbidity क्या है, एक प्रकार की अशुद्धि है जो कि जल में अघुलित कणों, मड, सेडिमेंट्स तथा सैंड के घुले होने के कारण होती है हमारी, है ना। तो ये चीज़ है, ये देखिए यहाँ पे कि turbidity क्या है कि अघुलित कणों, मड, सेडिमेंट तथा सैंड आदि के घुले होने के कारण होती है। turbidity के कारण जल में अशुद्धियाँ बॉयलर में तेज़ी से क्या है नीचे बैठ जाती हैं, जिसमें बॉयलर के ख़राब होने का जो है खतरा क्या होता है, बढ़ जाता है आपका, ठीक। ये है, आप देख लीजिएगा, इसको नोट कर लीजिएगा, खतरा बढ़ जाता है। turbidity को हम लोग कैसे दूर कर सकते हैं, फिल्ट्रेशन अथवा कोएगुलेशन। ये देखिए इसमें जो नोट्स हैं इसमें आपको अजीब लग रहा होगा, जो इंग्लिश वाला वर्ड है वो नीचे है और बाकी हिंदी, तो आप इसको ऊपर वाली लाइन में काउंट करिएगा। क्या है कि turbidity को हम लोग फिल्ट्रेशन अथवा कोएगुलेशन के द्वारा दूर कर सकते हैं। और तो ये देखिए आपका turbidity में आपका इतना ही है, बस आप इतने लिखिएगा, है ना। नॉर्मली आप समझ ही गए होंगे कि turbidity क्या होता है, जो सस्पेंडेड सॉलिड पार्टिकल होते हैं जल में जो तैरा करते हैं, ऐसी अशुद्धियाँ जो सॉलिड के रूप में जल में मौजूद होती हैं तथा उनको हम लोग फिल्टर अथवा अन्य माध्यमों से आसानी से दूर कर सकते हैं। तो आप इतना लिख लीजिएगा, आपको समझ में आ गया होगा कि जो आपके सस्पेंडेड सॉलिड पार्टिकल होते हैं जो जल में तैरते रहते हैं, है ना, किसी न किसी अशुद्धि के रूप में, उनको हम लोग क्या बोलते हैं, turbidity बोलते हैं, ठीक है। और देखिए जैसे ये है आपका, ये एक हो गया कि ये आपके सॉलिड कुछ तैर रहे हैं, suspended solid जो हैं, जो हल्के हैं और बाकी ये जल में बैठ गए हैं, ठीक। ये देखिए आपका एक वाटर है गिलास में जो कि गंदा है, है ना, तो ये जो अशुद्धि हो गई ये क्या हो गई, ये turbidity, ठीक बच्चा, ये हो गया। और ये देखिए ये आपका है, जैसे इसमें लो turbidity है यहाँ पे तो शुद्ध लग रहा है, ये हाई turbidity है तो देखिए थोड़ा गंदा लग रहा है, ठीक। तो आज के लिए इतना ही, अब नेक्स्ट वीडियो में आपको बताया जाएगा। धन्यवाद।